Hello students, how are you. आज हम शुरू करने जा रहे हैं class seven C B S E board N C E R T book से चैप्टर ट्वेल्व algebraic expression. तो इस तो इसमें हम लोग आज करेंगे constants, variables, algebraic expressions, polynomials और उसके बाद से एक्सरसाइज करेंगे हम लोग। तो सबसे पहले हम बताएंगे आपको what are constants, constants क्या होते हैं। तो जैसे यहाँ बोर्ड पर लिखा हुआ टू, तो आप पढ़ोगे टू, आपका फ्रेंड पढ़ेगा टू, जो भी आएगा वो पढ़ेगा टू को टू ही पढ़ेगा, कोई भी टू को थ्री या फोर नहीं पढ़ेगा, टू को हमेशा टू, मतलब टू फिक्स होता है, टू की वैल्यू चेंज नहीं होता है। यह है constant. Those values whose value do not change that are called constants. अब आगे बढ़ते हैं वेरिएबल्स। वेरिएबल्स क्या होते हैं? Those quantities whose value change, जिसकी वैल्यू चेंज होता रहता है। जैसे यक्स है, यक्स की वैल्यू कहीं पर वन होता है, कहीं पर माइनस वन होता है, कहीं पर टू होता है, कहीं पर थ्री होता है, कहीं पर माइनस थ्री होता है, कहीं पर वन पॉइंट थ्री होता है। तो यक्स की वैल्यू फिक्स नहीं होता है, चेंज होता रहता है। तो यक्स की वैल्यू वेरिएबल है, मतलब यक्स की वैल्यू वेरी करता रहता है। वेरी करने मतलब इसीलिए इसको कहते हैं वेरिएबल्स। तो वेरिएबल्स लेटर होते हैं, यक्स हो सकता है, वाई हो सकता है, जेड हो सकता है, जिसकी वैल्यू चेंज होता रहता है, तो ये वेरिएबल्स कर जाते हैं। कांस्टेंट नंबर होते हैं, जैसे two three four five one upon three, ये सभी नंबर्स होते हैं, इसको कहते हैं कांस्टेंट्स। अब नंबर्स और वेरिएबल्स को हम कैसे कनेक्ट करते हैं? जैसे बोर्ड पर लिखा हुआ है यक्स और कुछ दूरी पर लिखा हुआ है टू। अब यक्स कुछ दूरी पर टू लिखा हुआ है, इसका कोई मीनिंग नहीं, यह मीनिंगलेस होता है, इसका कोई मीनिंग नहीं है। यक्स और टू के बीच में हम प्लस लिख दें या माइनस लिख दें या मल्टीप्लाई का साइन लगा दें या डिवाइड या डिवाइड का साइन लगा दें, तो इसका मीनिंग होता है कि यक्स में टू ऐड किया जा रहा है, या यक्स में से टू माइनस किया जा रहा है, या यक्स में टू मल्टीप्लाई किया जा रहा है, या यक्स में टू डिवाइड किया जा रहा है, तो इसका मीनिंग है। यही हम मैथ्स में पढ़ते हैं। There are four mathematical operations, चार मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। यही चार फंडामेंटल ऑपरेशन से हम मैथ को आगे बढ़ाते हैं। तो जब हम लिखते हैं यक्स, यक्स क्या है? लेटर है, मतलब है कि वेरिएबल है। टू, टू क्या है? कांस्टेंट है। अब यक्स और टू मतलब वेरिएबल और कांस्टेंट को हमने कनेक्ट किया, मिलाया, तो मिक्स हो गया, वेरिएबल कांस्टेंट मिक्स हो गया। तो मिक्स होने के बाद में जो बना x plus two, that is called expression. इसे ही एक्सप्रेशन कहा जाता है। तो एक्सप्रेशन समझ में आ गया? जब हम वेरिएबल को कांस्टेंट के साथ में मिलाते हैं, that is called expression.
एक्सप्रेशन समझ में आ गया? इसको algebraic expression क्यों कहते हैं? क्योंकि प्लस या माइनस एल्जेब्रिक साइन है, एल्जेब्रिक साइन है प्लस या माइनस, इसलिए इसको बोलते हैं algebraic algebraic expression. अब इसमें x plus two में दो टर्म है, x पहला टर्म है और टू दूसरा टर्म है, तो दो टर्म है, इसको कहते हैं बाइनोमियल। अगर केवल x लिखा है तो यह मोनोमियल एक टर्म है, अगर केवल टू लिखा है तो ये एक टर्म है मोनोमियल, एक टर्म रहेगा तो मोनोमियल, दो टर्म रहेगा तो दो टर्म रहेगा तो बाइनोमियल, तीन टर्म रहेगा, तीन टर्म डिफरेंट टर्म होना चाहिए, लाइक टर्म नहीं होना चाहिए, तो इसको कहते हैं ट्राइनोमियल। तो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल। अब पॉलिनोमियल क्या होता है? तो पॉलिनोमियल कुछ नहीं होता है, हम सिंपली जनरल रूप से मोनोमियल को भी पॉलिनोमियल कहते हैं, बाइनोमियल को भी पॉलिनोमियल कहते हैं, ट्राइनोमियल को भी पॉलिनोमियल कहते हैं। तो पॉलिनोमियल का मतलब होता है कि हम मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल को एक टर्म हो या एक टर्म से ज्यादा हो तो उसको कहते हैं पॉलिनोमियल। तो पॉलिनोमियल भी समझ में आ गया क्या होता है पॉलिनोमियल। अब हम आते हैं नंबर ऑफ टर्म्स डिसाइड करने के लिए आपको लाइक टर्म और अनलाइक टर्म के बारे में नॉलेज होना चाहिए। लाइक टर्म क्या होते हैं? जिसमें x, x plus x plus x, तो x x x like term है, तो x plus x plus x लिखा है तो आप कहोगे ट्राइनोमियल तीन टर्म है, नहीं, x plus x plus x तीनों एक ही टर्म है, लाइक टर्म है, और तीनों को और तीनों को ऐड करेंगे तो थ्री एक्स होगा, मतलब थ्री एक्स हो गया मोनोमियल, एक टर्म माना जाएगा। और अगर x plus Y है तो अलग अलग है, अनलाइक टर्म x और y unlike term है तो ये दो टर्म हुए। और अगर x plus x लिखा है तो एक टर्म एक ही, तो इसे एक ही टर्म माना जाएगा, x plus x मतलब टू एक्स, लाइक टर्म है, x और x like term है, इसको हम ऐड कर सकते हैं तो ये मोनोमियल होगा। तो unlike term, number of unlike term is called the number of terms. Unlike term जितने होते हैं उसे कहते हैं number of terms, monomial, binomial, trinomial, इस बेसिस पर डिसाइड किया जाता है। और अगर लाइक टर्म है x plus y plus y, तो आपको लगेगा तीन टर्म है, x plus y plus y, नहीं दो टर्म है, x अलग टर्म है, y plus Y दोनों मिलकर के एक ही टर्म होगा, लाइक टर्म होगा, तो x plus two Y बन जाएगा और ये बन जाएगा बाइनोमियल। समझ में आ गया? अब आते हैं एक्सरसाइज पर।
तो हम लोग आते हैं एक्सरसाइज पर। Question number one, question number one को सॉल्व करेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर वन में कुछ दिया नहीं है, बस आपको आंसर बोलना है, कुछ लिखना नहीं है। लेकिन फिर भी मैं समझा दे रहा हूँ कि कैसे लिखना है इसको। क्वेश्चन वन में पूछा हुआ है get the algebraic expressions in the following cases using variables, constant and arithmetic operation. Arithmetic operations का मतलब है, इसको मैंने पहले ही बता दिया है, addition, subtraction, multiplication, division. There are four mathematical operations, these are called mathematical operations. इसी को मैथमेटिकल ऑपरेशंस कहा जाता है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन को। तो क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है subtraction of z from y. Question number one का वन दिया है subtraction of z from y. From y मतलब y में से माइनस करना है, तो y minus z, y minus y minus z कर देंगे, आपका आंसर हो गया। नंबर टू, नंबर टू में दिया हुआ है one half of the sum of number x and x and y. X and y का सम मतलब है कि x plus Y, इसका सम मतलब x plus Y. अब इसका वन हाफ, वन हाफ का मतलब हो जाएगा वन अपान टू। अब यहाँ पर हम एक बात का ध्यान रखेंगे कि x plus Y को हम ब्रैकेट में क्लोज करके ही लिखेंगे, अगर ब्रैकेट नहीं बनाते हैं तो गलत हो जाएगा। X plus Y का सम, उसमें उसका हाफ, तो पूरा दोनों का मिला करके दोनों का ऐड करेंगे तब अपान टू होगा, ये आंसर बनेगा। नंबर थ्री पर आते हैं। नंबर थ्री क्या कहा है क्वेश्चन में, आते हैं नंबर थ्री पर, the number z multiply by itself. Z number को इसी में मल्टीप्लाई किया जा रहा है, मतलब z को z में ही मल्टीप्लाई किया जा रहा है, तो इसको लिखेंगे z into z, z into z, इस तरह से लिखेंगे, हो गया। नंबर थ्री का आंसर हो गया। नंबर फोर का आंसर बस आपको ऐसे ही लिखना है, छोटा छोटा आंसर है, समझ के लिखना है बेटा, ठीक है। नंबर फोर में दिया हुआ है one fourth of the product of number P and Q. P and Q का प्रोडक्ट मतलब क्या है, P into Q. Product का मतलब होता है मल्टीप्लाई करना, P into Q, और इसका कह रहा है वन फोर्थ, वन फोर्थ मतलब हो जाएगा वन अपान फोर, ये वन अपान फोर ऐसे लिख देंगे, वन अपान फोर। अब चाहो तो पी और क्यू को ब्रैकेट में बंद कर दो, अगर ब्रैकेट नहीं बनाते हो तो भी चलेगा, गलती नहीं होगा, लेकिन बना देना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जैसे प्लस यक्स प्लस वाई है तो यहाँ पर आपको ब्रैकेट हर हालत हर हालत बनाना होगा, अगर नहीं बनाते तो गलत है। लेकिन मल्टीप्लाई में ब्रैकेट बनाना जरूरी नहीं होता है, अगर बना देते हो तो अच्छी बात है, नहीं बनाते हो तो भी चलेगा। नंबर फाइव क्वेश्चन देखते हैं, नंबर फाइव क्वेश्चन में दिया हुआ है number x and y both squared and added. Number x और वाई दोनों को स्क्वायर किया जा रहा है और ऐड किया जा रहा है, मतलब एक्स का स्क्वायर करेंगे एक्स स्क्वायर हो गया, प्लस वाई का स्क्वायर करेंगे वाई स्क्वायर हो गया, दोनों को ऐड किया जाए मतलब प्लस हो गया, नंबर फाइव हो गया। नंबर सिक्स को देखते हैं, नंबर सिक्स में क्या क्या कहा हुआ है। नंबर सिक्स में कहा हुआ है number five added to three times the product of the number m and m and n. M और थ्री का एम और थ्री का प्रोडक्ट, एम और थ्री का प्रोडक्ट का मतलब होगा एम इंटू थ्री, और उसमें थ्री टाइम्स, थ्री टाइम मतलब मल्टीप्लाई कर देंगे और उसमें आपको फाइव ऐड करना है। मतलब क्या है कि फाइव ऐड करना है तो फाइव लिखेंगे और प्लस ऐड करना मतलब प्लस हो गया, और थ्री टाइम, थ्री टाइम का मतलब हो जाएगा यहाँ पर प्लस प्लस होगा, three time m into n ऐसे लिखेंगे, एम इंटू एन ऐसे लिखेंगे, या आप ऐसे भी लिख सकते हो three time m into n, या ऐसे लिखो m n three time m n plus five ऐसे ऐड कर दो, plus five, three m n plus five या five plus three m n, आप ऐसे भी लिख सकते हो और ऐसे भी लिख सकते हो, दोनों आंसर सही है। नंबर सेवन पर आते हैं। नंबर सेवन में क्या कहा हुआ है, नंबर सेवन में क्वेश्चन दिया हुआ है product of numbers y and z subtracted from ten. From ten मतलब टेन में से माइनस किया जाएगा, यानी कि टेन को हम पहले लिखेंगे और माइनस करेंगे, किसको माइनस करेंगे, product of y and z. Y and z मतलब है कि y और z को मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई जेड आएगा, तो टेन माइनस वाई जेड होगा आंसर। ठीक है, अब नंबर एट पर आते हैं। नंबर एट क्या कहा हुआ है, नंबर एट में कहा हुआ है of number a and b subtracted from their product. From their product मतलब होता है ए बी में से ए बी में से माइनस किया जाए, प्रोडक्ट मतलब ए इंटू बी, ए और बी का मल्टीप्लाई मतलब ए और बी हो गया ए बी, और इसमें से माइनस किया जा रहा है, किसको माइनस किया जा रहा है, sum of a and b, a and b, a और बी का सम लिखेंगे यानी ए प्लस बी को लिखेंगे और ब्रैकेट बनाएंगे, अगर ब्रैकेट नहीं बनाते हो तो गलत हो जाएगा, तो a b minus a plus b ये आंसर हो जाएगा नंबर वन का। ठीक है, समझ गए बेटा। अब क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर चलो। क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ है identify the terms and their factors in the following expression. Terms बताना है और उस टर्म्स के फैक्टर कौन कौन है ये बताना है। पहला बताना है इसमें टर्म्स टर्म्स कौन कौन है, टर्म बताना है और उसके टर्म के फैक्टर कौन कौन से हैं। जैसे दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर टू का वन वन पार्ट है, वन पार्ट है, वन पार्ट अभी कर रहे हैं, सेकंड पार्ट इसके बाद में करेंगे हम लोग। तो वन पार्ट में दिया हुआ है यक्स माइनस थ्री, यक्स और माइनस थ्री ये दिया हुआ है। अब इसे बताना है, टर्म्स बताना है और उसके फैक्टर बताना है। यह एक्सप्रेशन है, क्यों? क्योंकि यक्स लेटर है और सी नंबर और थ्री नंबर कांस्टेंट है, तो वेरिएबल कांस्टेंट को अटैच किया गया, तो यानी कि एक्सप्रेशन बन गया। अब इसमें दो टर्म है, यक्स एक टर्म है और माइनस थ्री दूसरा टर्म है, तो बाइनोमियल है। तो आपको बताना है कि कौन कौन सा इसमें टर्म है। तो एक टर्म है यक्स और दूसरा टर्म है माइनस थ्री, ठीक हो गया। अब इसमें यक्स का एक ही फैक्टर बनेगा, यक्स होगा, और माइनस थ्री का एक ही फैक्टर होगा, माइनस थ्री होगा। अब दूसरा देखिए सेकंड क्वेश्चन, ये ए और बी लिखा है तो यानी कि यह ए है, गलती से हमने वन लिख दिया, ए है और ये है बी। बी बी में दिया हुआ है one plus x plus x square, one plus x plus x square, ये तीन टर्म है। तो वन का वन का फैक्टर वन होगा, यक्स का फैक्टर यक्स होगा और यक्स स्क्वायर का फैक्टर यक्स और कामा यक्स, दो फैक्टर होंगे। यक्स स्क्वायर मतलब यक्स इंटू यक्स, तो एक फैक्टर यक्स हुआ, दूसरा फैक्टर भी यक्स हो गया। तो इसमें तीन टर्म है, one plus x plus x square, यानी कि ट्राइनोमियल में इसमें तीन टर्म है और तीनों टर्म का अलग अलग फैक्टर होगा। जैसे वन वाला फैक्टर है तो वन वन है फैक्टर, वन नंबर है, वन टर्म है, तो इसमें एक फैक्टर होगा। यक्स टर्म है, यक्स फैक्टर होगा, और यक्स स्क्वायर टर्म है, इसमें यक्स और यक्स दो फैक्टर हो जाएंगे। सी पर आते question number C, y minus y cube, y minus y cube दिया हुआ है, तो ये बाइनोमियल है क्योंकि दो टर्म है, तो वाई वाई फर्स्ट टर्म है और वाई क्यूब दूसरा टर्म है, दो टर्म है, दो टर्म है यानी कि बाइनोमियल है। अब इसका टर्म में हम बताएंगे इसका फैक्टर कौन, तो y का फैक्टर y ही होगा, केवल एक ही फैक्टर है। वाई क्यूब में दो तीन फैक्टर होंगे, y y और y, तीन फैक्टर होंगे, क्योंकि हम y को लिख सकते हैं y into y into y, तो पहला फैक्टर y हो जाएगा, दूसरा फैक्टर y हो जाएगा, तीसरा फैक्टर y हो जाएगा।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर डी पर, डी पर आते हैं। डी में दिया हुआ है five x y square, five x y square plus seven x square y, x square y ऐसे दिया हुआ है। अब इसमें दो टर्म है, दो टर्म है, बाइनोमियल है, दो टर्म है, तो यह पहला यह पहला टर्म है, इसमें इसका फैक्टर होगा फाइव होगा, यक्स होगा और वाई और वाई, वाई वाई दो बार, वाई और वाई दो बार, क्योंकि वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर मतलब वाई इंटू वाई, ये इसका टर्म हो गया, इसके ये इसका फैक्टर हो गया। इस जो दूसरा टर्म है इसका फैक्टर बनेगा सेवन बनेगा फैक्टर, कामा यक्स स्क्वायर है तो यानी कि यक्स और यक्स दो बार लिखेंगे, और वाई है तो वाई, तो इसका फैक्टर बना सेवन यक्स यक्स वाई, इसका फैक्टर बना फाइव यक्स वाई और वाई, ये वाई स्क्वायर नहीं होगा वाई होगा, तो इसको डिलीट कर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ई में दिया हुआ है, ई का बता रहे हैं, ई का यहाँ पर बता रहे हैं, जगह है थोड़ा सा, ई का minus A B, minus A B दिया है, माइनस टू बी स्क्वायर दिया है, माइनस टू बी स्क्वायर दिया है और माइनस थ्री ए स्क्वायर दिया, माइनस थ्री ए स्क्वायर दिया है। तो अब हम इसके तीन टर्म है, पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, तीन टर्म है, तो तीनों टर्म में हम निकालेंगे फैक्टर। माइनस ए बी का फैक्टर हो जाएगा, पहला हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, दूसरा फैक्टर हो जाएगा ए और तीसरा फैक्टर हो जाएगा बी। माइनस ए नहीं होगा, माइनस वन ए और बी। अब अब इसका इसका भी निकालेंगे factor, minus two B, minus two B square करते हैं, इसका हो जाएगा माइनस टू कामा बी और कामा बी दो बार लिखेंगे, माइनस टू बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर मतलब बी इंटू बी, तो बी स्क्वायर को लिखेंगे बी इंटू बी, बी दो बार लिखेंगे, फिर इसको लिखेंगे माइनस थ्री ए स्क्वायर, इसका फैक्टर होगा माइनस थ्री होगा, ए होगा और फिर ए होगा, तो तीनों का फैक्टर माइनस ए बी का हो जाएगा minus one A B, minus two B square का minus two B B, minus three A square का माइनस थ्री ए फैक्टर हो जाएगा। आप लोग समझ गए बेटा लोग? तो अब आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या है, क्वेश्चन नंबर टू में पूछा हुआ है And identify terms and factors in the expression given below. आपको टर्म्स बताना है और फैक्टर्स बताना है, टर्म्स भी बताना है कौन कौन से टर्म हैं और फैक्टर्स उसके बताना है कौन कौन से फैक्टर फैक्टर उसके हैं। यानी यही क्वेश्चन है जो अभी किए हैं वही क्वेश्चन फिर से करना है, टर्म्स बताना है और फैक्टर्स भी बताना है। तो इसी तरह के क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। सेम यही क्वेश्चन है, यह फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट कर दिया है, दो क्वेश्चन बना दिया है, लेकिन क्वेश्चन सेम है, सेम ऐसे ही करेंगे। तो आप लोग इसको कर लोगे, घर पर करना है इसको, तो ये होमवर्क है, आप लोग घर पर करना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया हुआ है identify the numerical coefficients of the terms other than the constants in the following expression. आपको आइडेंटिफाई करना है numerical coefficient, numerical coefficients of the terms, मतलब टर्म का जो न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स होगा वो बताना है आपको। अदर देन कांस्टेंट, कांस्टेंट नहीं, कांस्टेंट का नहीं बताना है, कांस्टेंट जो होगा उसका उसका कोएफिशिएंट नहीं होता है, जो वेरिएबल्स होते हैं उसी का कोएफिशिएंट होता है और उसी का न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट कहते हैं। न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट को हम शॉर्ट में कोएफिशिएंट कहते हैं, न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट को हम शॉर्ट में कोएफिशिएंट कहते हैं। तो बस आपको कोएफिशिएंट का मतलब ये होता है कि जो जैसे थ्री एक्स थ्री एक्स है तो थ्री एक्स में एक्स का कोएफिशिएंट क्या होगा, तो हम एक्स को छोड़ देते हैं और जो बच गया नंबर वो कोएफिशिएंट होता है। जैसे थ्री एक्स है, एक्स को छोड़ देंगे तो बचा थ्री, तो थ्री कोएफिशिएंट हो जाएगा। किसका कोएफिशिएंट हो जाएगा, एक्स का। तो क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। तो इसके लिए हमको टेबल बनाना पड़ेगा, तो टेबल पहले बना लें इसको। क्वेश्चन नंबर वन में, ये क्वेश्चन नंबर वन है, five minus three t square, five minus three t square ये दिया है क्वेश्चन। तो इसमें दो दो टर्म है, फाइव पहला टर्म है, थ्री टी स्क्वायर दूसरा टर्म है। तो इसमें जो फाइव है कांस्टेंट है, इसका आपको नहीं बताना है। ये जो थ्री टी स्क्वायर है इसमें टी वेरिएबल है, इसी का आपको कांस्टेंट, इसका कोएफिशिएंट बताना है।
तो इसमें जो टर्म होगा माइनस थ्री टी स्क्वायर होगा, ये टर्म है और इसी टर्म का आपको बताना होगा, ठीक है, इसी टर्म का आपको बताना है कोएफिशिएंट। फाइव कांस्टेंट इसका आपको नहीं बताना है। तो टी स्क्वायर को आप छोड़ दीजिए, टी स्क्वायर को छोड़ दीजिए तो क्या बचेगा माइनस थ्री, तो माइनस थ्री जो होगा कोएफिशिएंट हो जाएगा। किसका कोएफिशिएंट होगा, टी टी स्क्वायर का, टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट हो जाएगा माइनस माइनस थ्री। दूसरा क्वेश्चन है one plus t plus t square, one plus t plus t square plus t cube, ऐसे लिखा हुआ है। तो इसमें वन है, कांस्टेंट है, इसका नहीं बताना है आपको, इसका कोएफिशिएंट नहीं होता है। टी का कोएफिशिएंट होगा तो टी का कोएफिशिएंट हो जाएगा, इसमें टी होगा, टी का कोएफिशिएंट हो जाएगा वन। फिर टी स्क्वायर है तो टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट, टी स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या हो जाएगा, इसका भी वन हो जाएगा, क्योंकि इसमें वन से मल्टीप्लाई आपको दिख नहीं रहा है लेकिन छिपा होता है, टी में वन छिपा है तो इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा वन। टी स्क्वायर में वन छिपा हुआ है, इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा वन, और टी क्यूब में भी वन छिपा है, इसका कोएफिशिएंट भी हो जाएगा वन, ठीक है, ये भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है plus two x y plus three y. Third question है, थर्ड क्वेश्चन यह है x plus two x y, x plus two x y plus three y plus three y. अब हम इसका कोएफिशिएंट बनाएंगे। अब इसमें कोई भी कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट टर्म नहीं है, यक्स है तो यक्स यक्स है एक टर्म है, इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा वन, इसका कोएफिशिएंट कोएफिशिएंट हो जाएगा वन। क्यों? क्योंकि वन छिपा है इसमें, वन से मल्टीप्लाई दिख, दिखता नहीं है, छिपा है। फिर टू एक्स वाई, तो इसका कांस्टेंट कौन सा हो जाएगा, टू एक्स वाई दूसरा टर्म है, तो two x y two x y. अब इसका कोएफिशिएंट क्या हो जाएगा, एक्स वाई का कोएफिशिएंट टू हो जाएगा, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई है, तो इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा टू। फिर अगला टर्म है थ्री वाई, तो यहाँ पर थ्री वाई लिखेंगे और इसका इसमें थ्री वाई में वाई का कोएफिशिएंट हो जाएगा, तो यहाँ पर हम थ्री लिखेंगे, ठीक है। थ्री वाई में वाई का कोएफिशिएंट थ्री हो जाएगा क्योंकि थ्री से मल्टीप्लाई है। नंबर फोर पर आते हैं, नंबर फोर नंबर फोर में दिया है hundred m plus thousand n, hundred m plus thousand n. तो इसका इसमें कांस्टेंट टर्म कोई नहीं है, तो m है, m का m पहला टर्म है और इसका हंड्रेड एम पहला टर्म है, तो इसका टर्म टर्म होगा हंड्रेड एम, और इसमें हम m का कोएफिशिएंट बताएंगे हंड्रेड, क्योंकि इसमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई है तो हंड्रेड बता दिया। फिर दूसरा टर्म है थाउजेंड एन, दूसरा टर्म थाउजेंड एन है, तो इसको लिखेंगे थाउजेंड एन, और इसमें एन का कोएफिशिएंट हो जाएगा थाउजेंड, यहाँ कामा दे करके लिखेंगे थाउजेंड, कामा दे दे करके ही लिखना है। अगला है minus p square q square, number में दिया है minus p square q square, minus p square q square plus seven p q, seven p और क्यू, इसमें कोई भी कांस्टेंट टर्म नहीं है, तो पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर पहला टर्म है, मतलब माइनस है, तो minus p square q square पहला टर्म है और इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा माइनस वन, ठीक है, माइनस वन हो गया। और दूसरा है टर्म कामा देकर लिखेंगे seven p q, seven p q, तो इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा सेवन का कोएफिशिएंट हो जाएगा सेवन, तो कामा देकर लिखेंगे सेवन। तो इसी तरह का क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है। तो क्वेश्चन आप लोग, ये क्वेश्चन आप लोग घर पर करना, ये सब आपको घर पर करना है, होमवर्क है। सभी क्वेश्चन बताना पॉसिबल नहीं है, मैंने आपको फाइव क्वेश्चन समझा दिया, बाकी क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं, आप लोग समझदार है बेटा, आप लोग कर लेंगे, ठीक है ना। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया हुआ है identify terms which contain x and give the coefficient of x. इसमें एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, एक्सप्रेशन में जो लिखा हुआ है उसमें आप ऐसा टर्म बताइए जिसमें यक्स इंक्लूड हो, मतलब ऐसा टर्म हो जिसमें यक्स हो और उसी में यक्स का आपको कोएफिशिएंट बताना, उसी टर्म में आपको यक्स का कोएफिशिएंट बताना होगा। तो इस क्वेश्चन को मैं टेबल बना करके इस क्वेश्चन टेबल बना करके करूंगा, तो पहले मैं टेबल बना लेता हूं, उसके बाद से आप लोग को बताऊंगा कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर वन में दिया हुआ है Y square x plus y, y square x plus y। इस y में x नहीं है, इससे कोई मतलब नहीं है। इस y square के साथ में x multiply है, हमें इसी से मतलब है, x यहाँ पर इसी से मतलब है। तो टर्म हमको पता चला, इसमें कौन सा टर्म है, वाई स्क्वायर एक्स। तो यहाँ पर जो टर्म है यहाँ पर लिखेंगे वाई स्क्वायर एक्स, हमें टर्म पता चल गया। अब इसमें हम यक्स, अब इसी यक्स का कोएफिशिएंट बताएंगे। तो अभी मैंने बताया कि यक्स का कोएफिशिएंट बताने के लिए हम यक्स को छोड़ देते हैं और जो बचता है, जैसे बचा वाई स्क्वायर, यही वाई स्क्वायर कोएफिशिएंट हो जाता है। तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर कोएफिशिएंट हो जाएगा। ठीक है, आप यहाँ पर लिख सकते हो ये टर्म है, ये टर्म है, आप ऊपर लिख दो टर्म, ये टर्म है और ये है कोएफिशिएंट, ये है कोएफिशिएंट। तो आप ऐसे लिख सकते हो एक्सप्लेन करके, या कोई जरूरी नहीं, आप ऐसे भी लिख सकते हो, लेकिन लिख देंगे तो अच्छा रहेगा, एक्सप्लेन कर देंगे तो अच्छा लगेगा। नंबर टू पर आते हैं। नंबर टू में दिया है thirteen y square, thirteen y square minus eight y x. तो इसमें देखो यक्स यहाँ पर नहीं, इसे कोई मतलब नहीं, इसको हम छोड़ देंगे। यहाँ पर यक्स है, इसे हमको मतलब है, तो यही टर्म हुआ, तो इस टर्म के नीचे लिखेंगे माइनस एट वाई एक्स। अब यक्स का कोएफिशिएंट यक्स को छोड़ देंगे, बचा माइनस एट वाई, यहाँ पर माइनस एट वाई हमारा कोएफिशिएंट हो जाएगा। नंबर थ्री में x plus y plus two लिखा है, x plus y plus two लिखा है, तो इसमें यक्स टू में यक्स नहीं छोड़ देंगे, वाई में यक्स नहीं छोड़ देंगे, यहाँ पर यक्स है, यह टर्म हो जाएगा यक्स और इसका कोएफिशिएंट हो जाएगा वन, क्योंकि इसमें वन से मल्टीप्लाई छिपा हुआ है। नंबर फोर में देखो five plus z plus z x, five plus z plus z x, तो यहाँ पर यक्स नहीं है छोड़ दीजिए, यहाँ पर यक्स नहीं छोड़ दीजिए, यहाँ पर जेड एक्स है, यक्स यहाँ पर है, यह टर्म हो जाएगा जेड एक्स और यह यक्स का कोएफिशिएंट हो जाएगा जेड। नंबर फाइव में आ जाओ, नंबर फाइव में क्वेश्चन दिया हुआ है one plus x plus x y, one plus x plus x y।
तो यक्स यहाँ भी है, यक्स यहाँ भी है, दो जगह, एक यक्स हो जाएगा तब एक यक्स यहाँ भी है तो यक्स वाई, तो यक्स का कोएफिशिएंट हो जाएगा वन और यक्स वाई में यक्स का कोएफिशिएंट हो जाएगा वाई। इसी तरह का question number six seven eight nine दिया हुआ है, इसको भी आप लोग ऐसे ही करेंगे। तो मैंने क्वेश्चन समझा दिया और क्वेश्चन आप लोग घर पर करना होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। आपको मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल इसे बताना है। तो मोनोमियल कौन है, बाइनोमियल कौन है, ट्राइनोमियल क्या है। तो इसमें आपको मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल बताना होगा। तो four y minus seven ये बाइनोमियल हो गया, x plus y minus x y trinomial हो गया, तीन टर्म हो गया, हंड्रेड ओनली वन टर्म है मोनोमियल हो गया, a b minus a minus b तीन टर्म है ट्राइनोमियल हो गया, five plus five minus three t दो टर्म है बाइनोमियल हो गया, सेवन में है four p square q minus four p q square, इसमें दो टर्म है बाइनोमियल हो गया, सेवन एम एन एक टर्म है सिंगल टर्म है मोनोमियल हो गया, z square minus z x plus eight एक z square minus z x plus eight तीन टर्म है ट्राइनोमियल हो गया, a square plus b square दो टर्म है बाइनोमियल हो गया, जेड स्क्वायर प्लस जेड दो टर्म है बाइनोमियल हो गया, one plus x plus x square तीन टर्म है ट्राइनोमियल हो गया। तो आप लोग इसको बस लिख देना है और कुछ करना नहीं है, ना टेबल बनाना ना कुछ करना है, बस इसके कैसे हो गए तो इसी के सामने ब्रैकेट बना करके लिख देना। जैसे मैं आपको एक करके दिखा दे रहा हूँ कैसे लिखेंगे आप लोग। Four y minus seven z लिखा है, नंबर वन का है, नंबर वन का है four y minus seven z ये लिखा है। तो बस इसके सामने ब्रैकेट बना दो और दो टर्म है लिख दो यहाँ बाइनोमियल हो गया बस। फिर अगला क्वेश्चन करो, ऐसे ही करना है तो आप लोग कर लेंगे इसको। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपको बताना है पेयर ऑफ लाइक टर्म्स, दो टर्म लिखा हुआ है, दोनों टर्म को बताना है कि ये लाइक है या अनलाइक है। बस आपको बता देना लाइक या ऐसे ही ब्रैकेट बना करके लिख देंगे, जैसे मैंने अभी बताया ना, इसको लिखना बाइनोमियल ब्रैकेट में लिख देंगे, उसी तरह से इसको लाइक है या अनलाइक है लिख देंगे। एक करके दिखा दे रहा हूँ क्वेश्चन नंबर सिक्स का, इसको भी मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में जैसे लिखा हुआ है वन और हंड्रेड लिखा है, तो वन नंबर है और हंड्रेड भी नंबर है, दोनों लाइक है, तो यहाँ ब्रैकेट में लिख दो लाइक।
नंबर टू में ये नंबर वन था, ये नंबर वन था। नंबर टू में देखो लिखा हुआ है minus seven x minus seven x और दूसरा टर्म लिखा है कामा देकर के five upon two x, five upon two x. तो हम बस यस देखते हैं, यहाँ पर यस है, यहाँ भी यस है, तो ये दोनों लाइक हो गया। यहाँ पर लिख दो ब्रैकेट में लाइक, बस आपका काम हो गया। अगला क्वेश्चन करो। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में बस आपको बताना होगा लाइक टर्म है या अनलाइक टर्म है। तो लाइक होगा तो लाइक लिखोगे, अनलाइक होगा तो अनलाइक लिखोगे। जैसे अनलाइक को बताए और भी हम अनलाइक में, ये थर्ड में देखो, थर्ड में क्वेश्चन नंबर थर्ड में, क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिखे minus twenty nine x, minus twenty nine x, फिर कामा लिखा है minus twenty nine y, minus twenty nine y लिखा है। तो ये वाई है और ये एक्स, दोनों अलग अलग है, तो इसको ब्रैकेट में लिख दो अनलाइक, अनलाइक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको बताना है like terms in the following, identify, आपको बताना है कि कौन सा लाइक टर्म है। लाइक टर्म जो जो होगा उसको लिखना होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन को बता रहा हूँ, यहाँ पर सेवन नंबर है, लिखा हुआ है minus x y square, minus x y square, फिर comma minus four y x square, minus four y x square, फिर comma eight x square, eight x square, फिर comma two x y square, two x y square, seven y, फिर माइनस इलेवन एक्स स्क्वायर, फिर कामा देकर के माइनस इलेवन एक्स स्क्वायर, फिर नीचे लिखा है minus hundred minus hundred x, फिर comma minus eleven y z, sorry y x लिखा है, वाई एक्स है ये, वाई एक्स लिखा है, twenty x square y, twenty x square y minus six x square, minus six x square, फिर कामा वाई, फिर कामा टू एक्स वाई, फिर कामा थ्री एक्स। अब आपको इसे बताना है कि कौन कौन सा टर्म लाइक है, बस आपको लाइक टर्म बताना है। तो आप इसको कैसे लिखोगे, इसका मेन है लिखना, कैसे हम लिखेंगे इसको, आप इसको यही बताएंगे कि मेन हम कैसे लिखेंगे इसको लाइक टर्म। तो लाइक टर्म आप यहाँ पर एक दो कॉलम बना लो, एक कॉलम यहाँ से बना लो ऐसे और एक कॉलम और बना लो ऐसे, ठीक है। अब एक कॉलम हो गया। अब इसी में आप लिखते जाओ, ये जैसे माइनस एक्स वाई स्क्वायर है, माइनस एक्स वाई स्क्वायर, तो माइनस एक्स वाई स्क्वायर। अब इसी तरह से खोजो लाइक टर्म इसका कहाँ पर है, तो यहाँ पर देखो ये ये माइनस एक्स वाई स्क्वायर है और यहाँ पर एक्स वाई स्क्वायर है, एक्स वाई, तो ये है टू एक्स वाई स्क्वायर। और कहाँ पर है x y square, x y square नहीं है, छोड़ दो। अब आ जाओ इस पर minus four y x square, minus four y x square, तो minus four x y x square कहाँ देखो है वाई एक्स स्क्वायर कहाँ पर है, कहीं पर वाई एक्स स्क्वायर नहीं है, तो इसको छोड़ दो। अब आ जाओ eight x square, eight x square है तो यहाँ पर देखो एट एक्स स्क्वायर। अब इसका लाइक कौन कौन सा है, तो इसका एक्स एक्स स्क्वायर आना चाहिए, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पर माइनस इलेवन है, यहाँ लिखो माइनस इलेवन एक्स स्क्वायर, फिर कामा, और देखो कहीं पर है, यहाँ देखो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ पर है माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर है, तो फिर माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर कामा, और देखो कहीं पर है एक्स स्क्वायर नहीं है, छोड़ो। अब अगला टू एक्स वाई स्क्वायर हो गया, वाई वाई सेवन वाई, तो सेवन वाई किस यहाँ पर वाई है, तो ये अब लिखो सेवन वाई सेवन वाई। अब इसका लाइक टर्म देखो तो सेवन वाई यहाँ से यहाँ पर है वाई, तो यहाँ वाई हो जाएगा, और कहाँ पर वाई है और नहीं कहीं पर वाई है। अब इस पर आ जाओ minus eleven x square, eleven x square ये हो इलेवन एक्स स्क्वायर हो चुका है। यक्स पर यक्स पर आ जाओ माइनस हंड्रेड एक्स, तो यक्स यहाँ पर है और कहीं पर यक्स है, यक्स है यहाँ पर है, तो माइनस हंड्रेड एक्स। अब इसका लाइक टर्म यहाँ हो जाएगा थ्री एक्स, तो यहाँ पर थ्री एक्स लिख लो, और तो कहीं नहीं है। अब वाई एक्स देखो यहाँ पर वाई, यहाँ पर Y x x Y x या एक्स वाई एक ही बात है, यहाँ पर वाई एक्स या वाई एक्स वाई एक ही बात है, तो माइनस इलेवन वाई एक्स। अब इसका इसी तरह का लाइक टर्म देखो यहाँ पर है two x y, two x y या टू वाई एक्स एक ही बात है, तो टू एक्स वाई इसका लाइक टर्म हो गया, और तो कहीं नहीं, तो और तो कहीं नहीं है। एक्स स्क्वायर वाई वाई भी हो गया, एक्स वाई भी हो गया, ये एक्स है। तो इस तरह से हम लिख सकते हैं लाइक टर्म। समझ में आ गया बेटा लोग? तो क्वेश्चन एक्सरसाइज खत्म हो गया। तो इस तरह से आप लोग तो इस तरह से आप लोग क्वेश्चन कर सकते हैं अपने घर पर। जितना क्वेश्चन हमने छोड़ा हुआ है वो आप लोग घर पर कर लेना, होमवर्क है ये आपके लिए। और अगला वीडियो और मिलते हैं फिर अगला वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।